उत्रा खंड में अब होगी मटन की होम डिलिवरी फोन और घर पहुंच जाएगा कच्चा मटन और फिश उत्रा खंड में अब पहाडी वकरे, भेड और मचलियों का गोश्ट घर पर मंगवाया जा सकेगा पशुपालन विभाग ने बकराउ नाम से कच्चे मीट की वैन खोली है जहां से मटन के साथ ही मचली भी खरीडी जा सकेगी इसके साथ ही फोन से भी कच्चा गोश्ट मंगवाया जा सकेगा बकराउ में होम डिलिवरी का भी प्रावधान किया गया है पशुपालन विभाग के अनुसार उत्राकंड ऐसा करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है पशुपालन राज्य मंतरी रेखा आरिया ने बकराउ हिमालियन गोट मीट और उत्तरा फिश फ्रेश हिमालियन फिशेज नाम से मीट औन वील को विदिवत लाँच किया है बकराउ नाम से कच्चे मीट की वैन अब शहर में घूमेगी और इसके साथ ही फोन करके भी मीट मंगवाया जा सकेगा रेखा आरिया ने कहा कि ये पहाडों से सिहत का संदेश देने की कोशिश है पहाडों में पलने वाली भेड बकरी पूरी तरह से घास पत्ती पर निर्भर होती है ऐसे में उसका मीट और दूर काफी फायदे मंद होता है पकराउ के माध्यम से इसकी ब्रांडिंग करके जनता के बीच पहुँचाने की पहल की गई है उन्होंने कहा कि उत्राखंड में मचली उत्पादन को भी बढ़ावा दिया जाएगा विभाग की पहल से बकरी पालन का बिजनस कर रहे लोग काफी खुश है अलमोडा की रहने वाली गीता बिश्ट कहती है कि अब तीन साल तक उनकी बकरी और भेड के बिमार होने पर विभाग देखभाल करवाएगा साथी इंसुरेंस की सुविधा भी मिल रही है करिश्मा भी पाँच साल से बकरी पालन की व्यवसाय से जुड़ी है उन्हें भी लगता है कि इस से उनका मुनाफ़ा हो सकता है नेशन वन की खबरों के अपडेट के लिए आप अपारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें पसंदाई वीडियो को शेर करना न भूलें और ज्यादा जानकारी के लिए लोग इन करें www.nation1.tv पर अधिक जानकारी के लिए आप हमें ट्वेटर, फेस्बुक पर भी फॉलो कर सकते हैं तो खबरों की ज्यादा जानकारी के लिए बने रहें नेशन वन के साथ